नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं Among Friends Sandip channel। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाला है क्योंकि मैं आज आपको बताऊंगा ऐसे कुछ पॉइंट जिसके जरिए आपका PSP टिक जाएगा सालों तक। ठीक है दोस्तों, हाँ दोस्तों आपने ठीक सुना, अगर आप चाहते हैं कि आपका जो PSP आपके पास है वो सालों तक टिक जाए तो आपको ये सब पॉइंट आपको मेंटेन करना ही पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, अगर आपके पास ये वाला कंसोल है जिसको हम सोनी का ओरिजिनल PSP बोलते हैं, और अगर आपके पास कुछ चाइनीज़ वाला फेक PSP जिसको आप बोलते हैं वो भी है, तब भी आपको ये वाला वीडियो सुनना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं। और अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि दोस्तों इसके बाद आने वाला है बहुत अच्छा अच्छा वीडियो। ठीक है दोस्तों, तो चलिए देर ना करके शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैं इस वीडियो को तीन पार्ट में डिवाइड कर चुका हूँ। नंबर वन पार्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे कि आपको क्या नहीं करना है ऐसे डिवाइस के साथ। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे आपको क्या क्या करना है इस डिवाइस के साथ। ठीक है दोस्तों, और तीसरी पार्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे ऐसे कुछ स्पेशल कुछ फीचर्स के बारे में जो अगर आप वो वाला फीचर्स मेंटेन कर लेते हो तो आपको आपका जो PSP है वो टिक जाएगा बहुत सालों तक। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं। पहले जो पॉइंट आता है वो है आपको क्या नहीं करना है। ठीक है दोस्तों, तो आपको क्या नहीं करना है, तो पहले वाला पॉइंट जो आता है वो है दोस्तों आपको इसको गिराना नहीं है। ठीक है दोस्तों, डोंट ड्रॉप इट और रफ हैंडलिंग, और जिसको हम लोग कहते हैं कैजुअल हैंडलिंग। आप ये PSP लेके जस्ट रफ हैंडलिंग कर रहे हो, कभी कभी ऐसे भी हो सकता है, हो जाता है कि आपके हाथ से ये वाला गिर जाए। ठीक है दोस्तों, तो इसको आपको ध्यान में रखना है, कभी भी इस डिवाइस को हाथ से मत गिराना। ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये एक electronic device है। और सबसे बड़ी बात यह है, देखिए ये वाला डिवाइस अभी मिलने में बहुत ही दिक्कत है क्योंकि ये प्रोडक्ट डिसकंटिन्यू हो चुका है। तो ये हो, ये है रिफर्बिश प्रोडक्ट। अगर ये हाथ से गिर जाए एक बार और कुछ इलेक्ट्रॉनिक लोचा हो जाए अंदर में तो तो गया दोस्तों आपका PSP। ठीक है, इसका कोई गारंटी नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो आपको ये नहीं गिराना है, ध्यान में रहे दोस्तों। तो नंबर वन पॉइंट ये चला गया। दूसरी पॉइंट आता है डोंट वेट इट, मतलब इसको आपको भिगाना नहीं है। ठीक है दोस्तों, अगर आपके पास कुछ वाटर वगैरह है, पानी वगैरह है, तो उसको ध्यान में रखिए, पानी यहाँ पे नहीं गिरना चाहिए। ठीक है दोस्तों, एकदम सेफ प्लेस में लेके इसको आप यूज़ करो। ठीक है दोस्तों, उसके बाद क्या है देखिए, उसके बाद कोई भी मॉइस्ट एनवायरनमेंट में आपको इसको नहीं लेना लेना है। ठीक है दोस्तों, मतलब क्या है, मानो कि कभी भी ह्यूमिडिटी बहुत बड़ा ज़्यादा हो जाता है आ, अंदर में। ठीक है दोस्तों, क्योंकि बारिश वगैरह चलता है, तो दोस्तों उस समय आपको इसको ध्यान में रखना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे अगर मॉइस्ट लग गया, पानी लग गया तो प्रॉब्लम हो सकता है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद क्या है देखिए, ध्यान में रखना चाहिए डायरेक्ट सनलाइट। डायरेक्ट सनलाइट इसके ऊपर मत गिराना दोस्तों। मगर कभी-कभी हम लोग देखते हैं कि आप ये खेल खेलते हो खेलते हो कभी-कभी आप कैजुअली इसको छोड़ जाते हो और उसके ऊपर पूरा का पूरा सनलाइट गिर रहा है। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे आपको नहीं करना है, सनलाइट इसके ऊपर नहीं गिराना है। ठीक है दोस्तों, <clears throat> उसके बाद देखिए क्या करना है, ये क्या नहीं करना है। देखिए दोस्तों, ये पीछे वाले जो यूएमडी डोर है जहाँ पे आप कैसेट डालते हो, इसको ज़्यादा के ज़्यादा छेड़खानी मत करना, क्योंकि दोस्तों ये कभी भी टूट सकता है। और मेरे हिसाब से देखिए अभी तो जिस एरा में हम लोग हैं वहाँ पे आप देखिए मेमोरी कार्ड से कार्ड में Game डाल के आप खेल सकते हैं, तो क्या ज़रूरत है ये वाला डोर ओपन करने का। तो इसको छोड़ दीजिए ना दोस्तों, इसको मत ओपन कीजिए। अगर आपका कोई फ्रेंड भी देखना चाहे, थोड़ा सा दिखा दो ये वाला डोर कैसे ओपन होता है, तो कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि आपके पास तो Game यहाँ से इंस्टॉल हो जाता है ना मेमोरी कार्ड से। तो क्या बात करें, क्या बात है कि ये ये वाला डोर आपको खोलना ही चाहिए। ठीक है दोस्तों, उसके बाद देखिए जो एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है वो है इसके ऊपर धूल गिराना। इसके ऊपर कोई भी डस्ट नहीं गिराना है, ठीक है दोस्तों, क्योंकि हम लोग कभी-कभी ऐसे भी करते हैं, देखिए इसके ऊपर कोई कवर नहीं देते, छोड़ देते कुछ दिन के लिए, और उसके ऊपर धीरे-धीरे जो नॉर्मली होता है डस्ट गिर जाता है। तो वो यहाँ पे मत करना दोस्तों, क्योंकि देखिए यहाँ पे बहुत सारा जगह है, जैसे ये वाला होल है, ये होल है, यहाँ पे ये वाला, यह से यहाँ से आप अगर आप इसको छोड़ देते हो तो यहाँ से धूल मिट्टी जा सकता है और आपको आपका PSP इफेक्टेड हो सकता है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद देखिए सेकेंड पार्ट में आ गया। सेकेंड पार्ट में हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, क्या क्या करना है इसके साथ, मतलब कैसे हम इसको यूज़ करेंगे। नंबर वन, सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, जेंटल कंट्रोल, मतलब आपको इसको एकदम जेंटली कंट्रोल करना है। ऐसे कुछ नहीं है ऐसे रगड़ रगड़ के आप इसको यूज़ कर रहे हैं जैसे कोई, कोई खिलौना हो, ऐसे नहीं दोस्तों, खूब सॉफ्टली इसको यूज़ करो, क्योंकि ये electronic device है और ये तो बहुत ही आपका पसंदीदा चीज़ है, जैसे मेरा भी है ये। ठीक है दोस्तों, तो इसको जेंटली सॉफ्टली यूज़ करो। उसके बाद देखिए store in a safe place, आपको इसको एक सेफ जगह में स्टोर करना है। ठीक है दोस्तों, अगर आपका आपके पास केस है, इसका कवर है तो बहुत ही अच्छे कवर में डाल दो, अगर नहीं है तो आप कवर बना लो, कोई कपड़ा वपड़ा डालकर, कोई स्पॉन्ज डालकर कपड़ा और कुछ जैसे नरम कुछ देकर इसका एक सेफ प्लेस बना दो, वहाँ पे रखो। पर आप जब भी इसको स्टोर करो तो एक सेफ जगह में करो। ठीक है दोस्तों, ओके। उसके बाद क्या करना है आपको, ये इसको स्टोर करना है ड्राई प्लेस में, सूखा जगह पे। ठीक है दोस्तों, ड्राई प्लेस में इसको स्टोर करना है, कभी भी यहाँ पे मॉइस्ट और पानी वगैरह नहीं आना चाहिए। ड्राई प्लेस ऐसा होना चाहिए जो फ्रीजिंग जोन भी नहीं हो और लगभग 80 डिग्री फ़ारेनहाइट के कम हो। ठीक है दोस्तों, तो ड्राई प्लेस में इसको स्टोर करना है। उसके बाद देखिए दोस्तों, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट मुझे ये लगा, यही लगा कि चार्ज, इसको आपको रेगुलरली चार्ज देना है। तो आप मुझे कहोगे कि अरे भैया अगर हम नहीं खेलेंगे तो चार्ज कैसे देंगे। ठीक है दोस्तों, तो आप बैटरी के ऊपर ध्यान दो, बैटरी के परसेंटेज अगर 40 के आसपास हो जाए तो फिर से चार्ज दो, हो सके तो रेगुलरली आप इसको चार्ज करो और थोड़ा थोड़ा खेल लो। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो थोड़ा सा चला लो, उसके बाद चार्ज दे दो थोड़ा सा। ठीक है दोस्तों, पर चार्ज आपको देना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों देखिए इसका जो पावर यूनिट है वो है इसका बैटरी कंपार्टमेंट, ठीक है दोस्तों, यहाँ पे एक बैटरी लगा हुआ है, वो है लिथियम आयन बैटरी। और हम लोग सब जानते हैं कि लिथियम आयन बैटरी को चार्ज करना है रेगुलरली, नहीं तो बैटरी का जो आ, मतलब कैपेबिलिटी और लाइफ स्पैन वो घट जाता है, ठीक है दोस्तों। तो आपको इसको रेगुलरली चार्ज देना है अगर आप यहाँ से अच्छा बैटरी बैकअप पाने चाहते पाना चाहते हो तो, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए बहुत इंपॉर्टेंट एक पार्ट है, वो है क्लीनिंग। आपको इसको रेगुलरली क्लीन करना है। कैसे क्लीन करोगे तो उसके लिए एक दूसरा वीडियो मैं लेके आऊँगा, मेरे चैनल पे जुड़े रहिए। अभी तक अगर अगर आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब कर लो दोस्तों, क्योंकि इसके बाद वो वीडियो फटाफट आपके पास चला जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इसको क्लीन करो ठीक ठाक। तो मैं जस्ट एक ब्रीफली बोल देता हूँ, कोई कपड़ा और कुछ कॉटन स्वैब भी आते हैं, उसके ज़रिए आप कर सकते हो क्लीन, ठीक है दोस्तों। तो डिटेल क्लीनिंग बहुत अच्छे तरह से आप कैसे करोगे उसके लिए मैं वीडियो लेके आऊँगा बहुत ही जल्दी, ठीक है दोस्तों। तो जुड़े रहिए मेरे साथ। तो देखिए ये सेकंड पार्ट हो गया हमारा वीडियो का, और जो लास्ट पार्ट है देखिए वो उसमें कुछ स्पेशल फीचर मैं बताने वाला हूँ, ठीक है दोस्तों, जो आपको नहीं करना है इस डिवाइस के साथ, ठीक है दोस्तों। तो देखिए उसमें पहले आता है डोंट पुट इट एनीवेयर. मतलब क्या है, सपोज हम लोग इसको खेल लेते हैं, खेल के कहीं भी छोड़ देते हैं यार, घर में अगर कोई बच्चे हो और कोई भी इंसान हो जिसका अटेंशन इसके ऊपर हो, वो इसको पकड़ में ले लेते हो तो हो जाएगा आपका जो डिवाइस उसका सत्यानाश, ठीक है दोस्तों। तो इसके लिए आपको यह ये डिवाइस खेलने के बाद प्रॉपरली ऐसे एक जगह में जगह पे स्टोर करना है जो दूसरे कोई व्यक्ति घर का उसके रीच में नहीं आए, ठीक है दोस्तों। अगर आपके घर में कोई बच्चा और भी और कोई रिलेटिव वगैरह आ गया जिसका अटेंशन इस डिवाइस पर हो, आप समझ रहे हैं ना जो मैं कहना चाहता हूँ, तो उसका अटेंशन से दूर रखिए, क्योंकि ये आपका है, ये आपके लिए बहुत ही अहमियत रखता है, तो इसको आपको बचा के रखना है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए यूज़ ऑलवेज ए पाउच, मतलब इसको हमेशा एक पाउच के अंदर ही रखिए, ठीक है दोस्तों। पाउच आप ऑनलाइन पा जाएंगे, तो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा लिंक पाउच खरीदने का, आप जाकर खरीद सकते हैं। तो वो थोड़ा सा महंगा पड़ेगा, तो आप पाउच बना भी ले सकते हैं, कोई बात नहीं, कोई नरम कपड़ा स्पॉन्ज वगैरह देकर बना ले सकते हैं, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए बहुत इंपॉर्टेंट एक पार्ट है, keep it from hostile environment. मतलब क्या है दोस्तों, अगर आप शादी पे गया, कोई वेडिंग पार्टी में गया, ठीक है दोस्तों, और कुछ ऐसे आप पूल में चले गए, ठीक है, स्विमिंग पूल में चले गए जहाँ पे बहुत रेत है, सैंड एरिया में चले गए, रिवर के पास चले गए, बारिश हो रहा है, बारिश में आप जा रहे हैं, तो इसको मत करी करो, ठीक है दोस्तों। उस समय आपको खेलना नहीं पड़ेगा, कोई बात नहीं, थोड़ा सा कम खेल लो तो क्या बात है, घर में आके खेलो कोई बात नहीं, बाहर लेने का क्या ज़रूरत है, क्योंकि ये अगर थोड़ा सा इधर उधर हो जाए तो आपका डिवाइस ख़राब हो सकता है, तो क्यों मैं लूँगा बाहर बार बार, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए डोंट पुट लार्ज वेट, ठीक है, अगर आप बाहर लेना चाहते हो इस डिवाइस को और पैकिंग कर रहे हो किस, किसी बैग में, उसके ऊपर आप ऐसे कुछ वजन मत डालो कि इसको इफेक्ट कर सकता है। मतलब क्या है, आप ये डिवाइस लेके गया कोई बैग के अंदर डाल दिया, उसके ऊपर और कुछ ऐसा कुछ डाल दिया और कोई इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस डाल दिया, कुछ भारी चीज़ रख दिया कि इसके ऊपर बहुत ही प्रेशर आ रहा है, तो दोस्तों ये सही नहीं है। इसको जेंटली ऐसे रखिए जैसे इसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा वज़न नहीं आए, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है मेरे हिसाब से। देखिए इसको कभी भी आप don't play it in hard surface, मतलब क्या है, कभी भी आप ऐसे जगह पे मत खेलो जहाँ पे कोई हार्ड सरफेस है। मतलब आपके घर में अगर नीचे सेरामिक टाइल्स है, सीमेंट है, जहाँ पे आप खेल रहे हो, तो अगर आपके हाथ से अचानक गिर जाए गलती से, हम लोग तो नहीं चाहते कि गिर जाए, अगर गलती से गिर गया तो देखिए ये टूट सकता है और प्रॉब्लम आ सकता है। पर अगर आप ऐसे जगह पे खेल रहे हो, मानो कि आप बिस्तर पे खेल रहे हो, ठीक है, आ, कुछ सोफे में खेल रहे हो, ठीक है दोस्तों, तो कोई बात नहीं, अगर आपसे हाथ से गिर भी जाए तो बिस्तर में गिरने से वो कोई कोई बात नहीं, सोफे में गिरने से भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। अगर आप एक नरम कारपेट के ऊपर बैठ के खेल रहे हो तो बहुत ही अच्छा है, ठीक है। तो, तो मैं क्या बोलना चाहता हूँ, जहाँ पे आप बैठ रहे हो ये डिवाइस लेके, वो जो सरफेस है वो होना चाहिए एकदम सॉफ्ट। अगर आपका हाथ से गिर भी जाए तो यह पे दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए ये एक सब इम्पॉर्टेंट पार्ट है, आ, कह सकते हो, वो है अगर आप इसको ट्रिप में लेना चाहते हो, don't forget to take your charger with it. मतलब क्या है, मैं आप ये ले रहे हो किसी ट्रिप में, पर इसका चार्जर आप भूल गए हो, तो इसमें दोनों परेशानियां आ सकती है। मतलब क्या है, आपके पास चार्जर नहीं है, आप इसको चार्ज नहीं कर सकते हो, क्योंकि देखिए ये वाला जो केबल आपको नहीं मिलेगा, हट जाएगा। अगर मिल भी गया, अगर वो कंपेटेबल नहीं है तो क्या है, डिवाइस को ख़राब कर सकते हैं। नंबर टू पॉइंट क्या है, आप थोड़ा सा खेल लेते हो, उसके बाद चार्ज ख़त्म हो गया, आप रख देते हो, और अगर ट्रिप से आपको लौटने में बहुत ही देर हो गया तो वो बैटरी तो पूरा का पूरा ड्रेन हो गया। और लिथियम आयन बैटरी का जो खासियत है, अगर ज़्यादा से ज़्यादा ड्रेन हो, हो गया और खाली हो गया तो बैटरी का जो लाइफ स्पैन घट जाता है, ठीक है दोस्तों। तो जब भी आप घर से बाहर हो जाए इस डिवाइस लेके, चार्जर को मत भूलिए, ठीक है दोस्तों। उसके बाद देखिए जो एक नेग्लिजिबल पॉइंट है पर मेरे लिए अहमियत रखते हैं, कभी भी आप, पहले भी मैं इसको डिस्कस कर चुका हूँ, कभी भी आप इसको कोई मास गैदरिंग में मत ले जाइए। मास गैदरिंग मतलब क्या है, एक पार्टी है आपके फ्रेंड के और दोस्त के घर में, आप इसको लेके गया शो ऑफ करने के लिए, तो शो ऑफ का ज़रूरत नहीं है दोस्तों। आप लेके चले गए एक आपका कॉलेज में, अगर आप स्कूल में पढ़ते हो तो स्कूल में लेके चले गए आप, और आपका बंद जो Friends है, Friends वगैरह को आप दिखा रहे हो, देखो मेरे पास क्या चीज़ है, वो क्या चीज़ मैंने मुझे मिला, मैं लिया इसको, पापा ने मुझे ख़रीद कर दिया और वगैरह वगैरह कुछ, तो उस Friends को इस चीज़ पे लगा हो जाएगा, वो बार बार ये लेना चाहते चाहेंगे आपके हाथ से। और क्या होगा, देखिए आपका चीज़ आपके पास जितना सुरक्षित है दूसरे दूसरे बंदे के पास उतना नहीं है दोस्तों, ये करवा सच है। तो दोस्तों आप क्यों शो ऑफ करना चाहते हो? अगर आप शो ऑफ करना चाहते हो तो एक तस्वीर ले लो, लेके दिखा दो मोबाइल पे, कोई बात नहीं।
पर अगर आप शो अप करने जाते हो और थोड़ी सी इधर उधर हो गया, आपका डिवाइस ख़राब हो गया तो आपका ही नुकसान होगा है ना दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, ये वाला आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो दोस्तों, तो आपको कैसा लगा, तो इस सब कुल मिला के यही है दोस्तों। अगर आपको अच्छा लगा ये वाला पॉइंट और ये वाला वीडियो तो ज़रूर कमेंट करके बताना मुझे। और अगर कुछ सेफ्टी फीचर आपके मन में आए तो ज़रूर फटाफट डाल देना कमेंट बॉक्स में। अगर आपको थोड़ी सी भी मदद मिला इस वीडियो से तो, और अगर आपको लगा कि ये वीडियो डालना चाहिए था तो फिर भी कमेंट कर दीजिए दोस्तों, और चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, मुझे भी अच्छा लगेगा दोस्तों। दूसरे दिन और एक वीडियो लेके आऊँगा, तब तक के लिए जय हिंद।